हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बायोलॉजी में botany वाले पार्ट में पादप जगत के बारे में पढ़ रहे थे, शैवाल और ब्रायोफाइट के बारे में हमने पढ़ा और आज हम अध्ययन करेंगे शैवाल और ब्रायोफाइट में क्या अंतर होता है। यहाँ से क्वेश्चन नॉर्मली परीक्षा में पूछ लिया जाता है, तो आपको डिफरेंस पता होना चाहिए कि शैवाल और ब्रायोफाइट में क्या अंतर होता है। तो इस अंतर के बारे में हम तुलनात्मक रूप से अध्ययन करेंगे और बताएंगे कि किस तरह से इनमें अंतर पाया जाता है। देखिए, अगर हम शैवाल की बात करें, एल्गी की बात करें, तो शैवाल अधिकांशतः जलीय होते हैं, जबकि ब्रायोफाइट स्थलीय नम एवं छायादार स्थानों पर पाए जाते हैं। शैवाल का जो शरीर होता है तंतुमय एक कोशिकीय होता है, थैलॉइड होता है, जबकि ब्रायोफाइट का जो शरीर होता है वह होता है बहुकोशिकीय पादप शरीर होता है, थैलॉइड होता है या पर्णिल होता है। पत्तियों की तरह संरचना इसमें पाई जाती है। शैवाल में संवहन ऊतक तंत्र का अभाव पाया जाता है क्योंकि ये जल में मिलते हैं और जल में पानी की कोई ऐसी आवश्यकता नहीं होती है। तो पानी की जब पानी में ही रह रहे हैं तो पानी हमेशा इनको उपलब्ध है, तो संवहन ऊतक की कोई आवश्यकता नहीं होती है, इसीलिए शैवाल में संवहन ऊतक तंत्र नहीं पाया जाता है। जबकि ब्रायोफाइटा में अल्प विकसित संवहन ऊतक तंत्र पाया जाता है। कैसा पाया जाता है? अल्प विकसित संवहन ऊतक तंत्र ब्रायोफाइटा में पाया जाता है। शैवाल में राइजॉइड का अभाव होता है, मूलाभास शैवाल में नहीं पाए जाते हैं, लेकिन ब्रायोफाइट में राइजॉइड मूलाभास पाए जाते हैं, मूल जैसी संरचनाएं पाई जाती हैं। देखिए, जल में पाए जाने के कारण जड़ की इतनी आवश्यकता ही नहीं होती, इसीलिए मूलाभास नहीं मिलते। और ब्रायोफाइट ऐसे पहले पादप हैं जो स्थल पर पहली बार उगे, तो इन्हें जड़ जैसी संरचना की आवश्यकता थी और उसके लिए मूलाभास या राइजॉइड पाए जाते हैं। शैवाल में अलैंगिक जनन विभिन्न प्रकार के बीजाणुओं द्वारा होता है। हमने पढ़ा था कि शैवाल में अलैंगिक जनन कौन कौन, एप्लेनोस्पोर, जूस्पोर, इस तरह के बीजाणुओं के बारे में हमने पढ़ा था। और अगर हम बात करें ब्रायोफाइट में, तो ब्रायोफाइट में सामान्य रूप से अलैंगिक जनन का क्या पाया जाता है? अभाव पाया जाता है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ब्रायोफाइट में शैवाल शैवालों की अपेक्षा अलैंगिक जनन का क्या पाया जाता है? अभाव पाया जाता है। अगर हम बात करें लैंगिक जनन की, तो लैंगिक जनन शैवाल में तीन प्रकार का होता है, आइसोगेमस, एनआइसोगेमस और उगेमस। इसके बारे में भी हमने पढ़ा है। जबकि ब्रायोफाइट में उच्च प्रकार का लैंगिक जनन पाया जाता है जो ऊगेमस प्रकार का होता है। कैसा होता है? ऊगेमस। शैवालों के जननांग यूनिसेलुलर एक कोशिकीय होते हैं, जबकि ब्रायोफाइट के जो जननांग होते हैं वो मल्टीसेलुलर बहुकोशिकीय होते हैं। कैसे होते हैं? बहुकोशिकीय मल्टीसेलुलर जननांग होते हैं। शैवालों में जननांगों के ऊपर बंध्यावरण स्टेराइल जैकेट नहीं पाई जाती है, स्टेराइल जैकेट का अभाव पाया जाता है। जबकि ब्रायोफाइट में जननांगों के ऊपर बंध्यावरण स्टेराइल जैकेट पाई जाती है और स्टेराइल जैकेट का पाया जाना ब्रायोफाइटा का एक प्रमुख लक्षण भी है। स्टेराइल जैकेट का पाया जाना ब्रायोफाइट का महत्वपूर्ण लक्षण है।
शैवालों में मादा जननांग एक कोशिकीय होता है और एक कोशिकीय मादा जननांग को हम क्या बोलते हैं? अंडधानी कहते हैं। जबकि ब्रायोफाइटा में जो मादा जननांग होता है वो बहुकोशिकीय होता है और मादा जननांग को आर्चिगोनियम कहते हैं। क्या बोलते हैं? आर्चिगोनियम। तो शैवालों में मादा जननांग को अंडधानी कहा जाता है, जबकि ब्रायोफाइटा में मादा जननांग को आर्चिगोनियम स्त्रीधानी कहा जाता है। आगे हम बात करें, शैवालों में जायगोट युग्मनज मात्र पौधे से अलग होकर लंबी अवधि तक विश्राम अवस्था में रहता है। यानी जायगोट जो है वो मुख्य पौधे से अलग होकर एक लंबे समय तक विश्राम अवस्था में पाया जाता है शैवालों में, जबकि ब्रायोफाइटा में युग्मनज जायगोट मात्र पौधे से अलग नहीं होता है, परंतु विभाजन करके स्पोरोफाइट का निर्माण करता है। किसका निर्माण करता है? स्पोरोफाइट का निर्माण करता है जायगोट। तो यह मात्र पौधे यानी मुख्य पौधे से अलग नहीं होता। तो इस तरह से ये कुछ प्रमुख अंतर हैं जो हमने देखे। आगे हम बात करें शैवालों में जायगोट में पहला जो विभाजन होता है वह होता है अर्धसूत्री विभाजन। कौन सा होता है? अर्धसूत्री विभाजन होता है शैवालों में पहला विभाजन। और ब्रायोफाइट की यदि हम बात करें तो अर्धसूत्री विभाजन बीजाणु मात्र कोशिका में होता है। तो शैवालों में जो अर्धसूत्री विभाजन होता है वो जायगोट में होता है और ब्रायोफाइट में जो अर्धसूत्री विभाजन होता है वह है किसमें होता है? बीजाणु मातृ कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन होता है, जिसे हम स्पोर मदर सेल के नाम से जानते हैं। अगर हम बात करें शैवालों में युग्मनज जायगोट में एम्ब्रियो का निर्माण नहीं करता, अतः शैवालों में भ्रूण का अभाव पाया जाता है। इंपॉर्टेंट है, शैवालों में भ्रूण नहीं बनता। जबकि ब्रायोफाइट में युग्मनज से भ्रूण का निर्माण होता है तो यह भ्रूणपोषी पादप है, यानी भ्रूण इनमें पाया जाता है, एम्ब्रियो पाया जाता है। शैवालों का स्पोरोफाइट अविकसित एवं स्वतंत्र होता है, इतना ज़्यादा विकसित नहीं होता और वह स्वतंत्र होता है। जबकि ब्रायोफाइट का स्पोरोफाइट विकसित होता है और गैमेटोफाइट पर आश्रित होता है। बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अनगिनत परीक्षा में पूछा गया है और आगे भी पूछा जाता रहेगा। एक स्टेटमेंट भी है कि ब्रायोफाइट्स में sporophyte is dependent on gametophyte. Most important है, ब्रायोफाइट में स्पोरोफाइट विकसित प्रकार का होता है और अपने जीवन यापन के लिए युग्मकोद्भिद गैमेटोफाइट पर आश्रित रहता है। शैवालों का जो सामान्य जीवन चक्र होता है वो हैप्लोबायोटिक होता है, जिसे हम हैप्लोन्टिक भी कह सकते हैं। और ब्रायोफाइट का जो जीवन चक्र होता है वह हैप्लो डिप्लोबायोन्टिक होता है, जिसे हम हैप्लोडिप्लोन्टिक प्रकार का जीवन चक्र भी कहते हैं। तो सभी स्टूडेंट से ये कहना चाहूँगा कि ये प्रमुख अंतर थे शैवाल और ब्रायोफाइट के। आशा करता हूँ कि आपको ये समझ में आए होंगे। आपको ये क्लास कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ और आपकी कोई इंक्वायरी है तो आप उसको ज़रूर शेयर करें। और बायोलॉजी की जो तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं, बायोलॉजी की अन्य क्लासेस भी हमने अपलोड की हुई हैं, उनको ज़रूर देखें और इसी के साथ अपनी तैयारी को स्ट्रॉन्ग करते रहिए। नमस्कार, धन्यवाद।